मुझाइब वेलकम बैक टू दया चैनल आज करें वीडियो काफी इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि इसमें बहुत इंपोर्टन परसनल के बारे हम बात करने वाले हैं और कुछ इंपोर्टन बैटल्स भी हमें आप देखेंगे तो जली जली से स्टार्ट करते हैं तो सब से पहले मैं बताता हूं आपको 1757 यह 1757 का जो डेट है इंपोर्टन है 1757 का यह बिकॉज इस टाइम पे हुई थी बैटल ऑफ प्लासी प्लासी का युद्ध हुआ था अगर आप हिस्ट्री बैक्ग्डाउंड से हैं तो आप तो काफी अच्छे से जानते ही होंगे बैटल बैटल ऑफ बैटल काफी इंपोर्टेंट हैं फॉम एनी पॉइंट फॉम एनी एक्जाम पॉइंट ऑफ यू किसी भी एक्जाम के लिए अगर आप तैयारी कर रहें तो यह दोनों बैटल जो है काफी अच्छे से पूछे जाते हैं कि बैटल ऑफ प्लासी कौन से सन में हु हुआ था तो यह आपकी जानकारी खेले में बता दूँ दोनों ही बैटल्स भारत के नवाप बंगाल के नवाप और जो बिटिशर्स हुए थे अंग्रेश उनके बीच में हुआ था सो जैसे ही यह बैटल ऑफ प्लासी होता है 1757 में तो रॉबर्ट क्लाइव की एंट्री होती है और यह रॉबर्ट क्लाइव होता है पहला फर्स गौवर्णर ऑफ बंगाल सही है पहला गौवर्णर होता है बंगाल का कौन रॉबर्ट क्लाइव तो रॉबर्ट क्लाइव जो पहला गौवर्णर होता है बंगाल का उसके बाद यह फर्स गौवर्णर ऑफ बंगाल जो है बनता है कौन से 1757 में जैसी बैटल ऑ प्रासी खतम होती है 1757 से लेकर 1772 तक 1757 से 1772 तक ये पोस्ट रहती है गवनर और बंगाल वाली न ये पोस्ट रहती है फिर आपको पता होगा कि 1773 में एक एक आता है जिसको ना जानते हैं हम रेगुलेटिंग एक्ट रेगुलेटिंग एक्ट और 1773 भी बोलते हैं जिसे रेगुलेटिंग एक्ट तो इस एक्ट के थुरू क्या होता है जो गवनर होता है अभी तक बंगाल प्रिस्टेंसी का जो गवनर होता है इसको नाम दे दिया जाता है गवनर जन्रल तो पहली बार जो टम यूज किया जाता है गवनर जन्रल वो इसी समय यूज किया जाता है रेगुलेटिंग एक्ट के बाद साल है 1773 तो पहला गवनर जन्रल बंगाल का ठीक है गवनर जन्रल पंगाल अभी तक गवनर पंगाल था यह हो है गवर्नर जनर्रल अब बंगाल तो पहला गवर्नर जनर्रल अब बंगाल कौन होता है पहला गवर्नर जनर्रल अब बंगाल होता है वारन हैस्टिंग वारन हैस्टिंग ठीक है तो वारन हैस्टिंग गवर्नर जनर्रल अब बंगाल होता है और यह कुछ important काम करता है जैसे कि प लीगल हिस्ट्री वाली वीडियो लेक्टर्स देखी होंगी तो वहां पर मैंने काफी अच्छे से हर्टीज मैंशन की है मेर कोट, एड्मिरिल्टी कोट, सारी चीजे जो है administration of legal system in administration of justice in Madras, administration of justice in Bombay, administration of justice in Calcutta सारी चीजों के बारे में अच्छे से हम आपे discuss किया है आप जाके check on कर सकते हैं legal history की playlist में so Calcutta में जो यह Supreme Court की establishment करता है जिसका jurisdiction सिफ और सिर्फ Calcutta presidency तक होता है Calcutta का Supreme Court होता है so और यह क्या करता है यह Calcutta का Supreme Court की establish करता है जो East India Company होती है उसके जो affairs होते हैं काफी जो है wide range में उसके affairs चल रहे होते हैं affairs मतलब business affairs जो है political affairs जो है जो सारी चीज को control करने के लिए Supreme Court का establishment करती है कौन? Crown अब जैसी establishment of यह Supreme Court होता है Calcutta में border testing करता है so यहाँ पे जो है parliamentary system तिक है अगर आपसे पूछा जाए इंडिया में parliamentary system कब establish हुआ था इंडिया में हाँ सबसे पहले जो है पालिया मेंटरी सिस्टम Governor General Warren Hastings Governor General और बंगाल Warren Hastings के time पे ही हुआ था तो यह चीज आपने इत्ती चीज जहे जान ली है अब क्या है कि यह जो सत्रा यह जो सुप्रीम कोड इस्टैबलिश्मेंट होती है यह पी काफी important हो जाता है और यहां पे जो first justice होते हैं इसके सुप्रीम कोड के सुप्रीम कोड औफ कलकता पूरे इंडिया का नहीं तो यहां का जो first जो जज होते हैं वो होते हैं आप सबने नाम सुना होगा नहीं सुना है तो कोई नहीं अभी सुन लीजें नोट कर लीजें अपने जहन में दिमाग और दिल में बिठा लीजे तो first justice उसके होते हैं अब आपने यह नाम सुना होगा Asiatic Society of Bengal Asiatic Society of Bengal यह भी जो है Warren Hesting के टाइम पे है इसके टाइम पिरेड में क्या होता है कि यह जो है डायर की सिस्टम द्वैत सासन ठीक है डायर की सिस्टम यह लागू करता है द्वैत सासन मतलब की क्या होता है कि जो administration work तो करते ही है साथ में जो यह revenue work होता है न यह भी इनके हाथ में चला जाता है रिवेन्यू वर्क और पॉलिटिकल वर्क ठीक है रिवेन्यू और पॉलिटिकल वर्क जो है यह रॉबर्ट कलाइब इंट्रिड्यूस करता है जिसे बोलते हैं डेरायर्की सिस्टम और द्वैद सासर ठीक है अब जो है यह डेरायर्की सिस Administration तो तुम करो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, तुम राज करो, लेकिन revenue जो है, जो भी state से revenue आएगा, वो company कवर करेगी, ठीक है, ये चीज आपने देखी कि, द्वैट सिस्टम के, तेर्ट रॉबर्ट क्राइब के टाइम पर होता है, और जित्ते भी जो revenue होंगे, जो कहां से मिलेंगे, ठीक है, और land revenue, tax session system, सारा tax session system, और सारी military किस की होगी, हमारी East India Company की होगी, ठीक है, रिवेन्यू, land revenue, tax, military, ये सारा system, East India Company का होगा, और जो नवाब होगा, बंगाल का, उसको क्या देदिया जाएगा, administration, ठीक है, तो ये सारी चीज जो है, डेरर की system बोला जाता है इसको, और ये रॉबर्ट क्लाइब ने इंट्रोड्यूस किया था, तो ये चीज जो है, आप पॉलिस की थी, Sir William Jones, Sir William Jones, तो इत्ता आपको सबको समझ में आ रहा होगा, किसी भी exam में आ सकता है, कभी भी आ सकता है, और आज तक आया भी है बहुत सारी examों में, और एक fact मैं और बता दूँ आपको, वर्रन हेस्टिंग के टाइम पे, जो first newspaper step, जो है, फब्लिस हुआ था न इंडिया's first newspaper, first newspaper, क्या नाम था इस पहले newspaper का, इसका नाम था the Bengal Gazette, जैसे मेरे newspaper का नाम अगर मैं कभी future में करूंगा, तो होगा the Fatepo Times, ठीक है, तो ये है the Bengal Gazette, ये जो है first newspaper था इंडिया का, और ये publish हुआ था, published, किसके टाइम पे, ये Warren Hastings के टाइम पे, publish हुआ था, Warren Hastings जो है, अभी तक, 1774 में क्या बन गया है, 1773 के regulator के थुरू, regulating act के थुरू, जो है, ये governor general बन गया है, बंगाल का, यानि कि बंगाल का जो supreme authority है, अभी तक Warren Hastings है, तो ये सारी चीज़े आपने देखी, अब जो है, अ इंडिया act, आता है, pits India act, जो है, ये existence में आता है, pits India act, ठीक है, अभी जैसी existence में आता है, अभी क्यों existence में आता है, जो 1773 का regulating act था, 1773 का जो regulating act था, इसको मजबूत करने के लिए, इसको strengthen करने के लिए, ठीक है, अब जैसे इसको strengthen करने के लिए, ये जो pits India act निकाला जाता है, ठीक है, तो ये जो है, पहरी बात तो आपको जानना पड़ेगा, pits India act, कौन पास करता है, ये जो British Parliament होती है, बिट्रस पार्लियमेंट, ये जो ये act लेके आती है, तो strengthen this regulating act, चौन बहिए, ये चीज़ तो आपने जान लिए, कि बिट्रस पार्लियमेंट एक लेके आती है, जिसको बहते है, pits India act, 1784 में, अब यहाँ पे भारत में, बंगाल में जो है, गवर्नर जनरल होता है, बंगाल क Warren Hesting, सही है, अब जब जैसी Warren Hesting होता है, और Warren Hesting इस act को oppose करता है, Warren Hesting, opposes pits India act, अब ये pits India act को oppose करता है, अब भाई ये जो है Warren Hesting इसको Pits India Act को अपोस करता क्यों होगा ये इसलिए अपोस करता है क्योंकि इस Pits India Act के थूँ इस कानून के थूँ एक बॉड़ी बनती है इसे बोलते हैं Board of Control अभी तक आपने जो है मैंने आपको लास्ट की जो वीडियो मैंने आपको बताए थी लीगल हिस्ट्री की उसमें मैंने आपको बार-बार में यही बोल रहा था कि इस इंडिया कंपनी का जब फॉर्मेशन होता है तो भई दो बॉडी बनती है एक होती है जन्रल कोट और दू यह जो इस इंडिया कंपनी का फॉर्मेशन हुआ था यह जो चार्टर मिला था 1600 में क्वीन एलिजबेट फॉर्स न उस चार्टर के थ्रू हुआ था 1608 में यह लोग फॉर्स टाइम इंडिया जो है आये थे यह वाली चीज अलग है लेकिन बतानी ज्यादा जरूरी है इसी बॉड़ी थी जो जित्ते भी मेंबर्स थे अभी तक जैसे काउंसिल है कलकत्ता की गवनिंग कर रही है पूरे सहर को तो इसको कंट्रोल करने का काम कौन करती थी बॉर्ड ओफ कंट्रोल तो यह चीज आपको समाझ बारूगा अब जब सहर में जो राज चल रहा है वा वारन हेस्टिंग पे वारन हेस्टिंग क्या होता है बेसिकली गवनरी तो होता है गवनर एन कॉंसिल का एक में सरदार होता है गवनर एन कॉंसिल एक बॉड़ी गवनर एन कॉंसिल हो गई दूसरी बॉर्ड ओफ कंट्रोल हो गई बॉर्ड ओफ कंट्रोल अब जो है इसको कर रही है कि तुम ये करोगे तुम ये नहीं करोगे जो कुछ करोगे तुम हमारे कंट्रोल में करोगे तो ये काम होता है इसका कंट्रोल तो अब इस से जो क्या है कंट्फिक्ट सुरू हो जाती है वारन हेस्टिंग और इधर Warren Hesting and ये Board of Control के Members में Conflict सुरू हो जाती है अब Conflict सुरू हो जाती है तो Warren Hesting को जो है Warren Hesting पे जो है एक चार्ज लगा दिया जाता क्योंकि आपको पता हो अगर आपने काफी अच्छी से Depth में Study की है तो Warren Hesting जब यहाँ पर Rule कर रहा होता है तो यह Rule करते टाइम पे एक Case होता है तो एक Person होता है उसको जो है फासी में लटका देता है जो है क्योंकि जब यह वहाँ का As a Revenue Collector होता है तो यह कुछ घूस वगरा खाता है तो इसका जो है यह चीज यह मुद्दा जो है इंपीचमेंट का इंपीचमेंट का यानि कि इसको निकालने की जो प्रिकरिया होती है उसको बोलते हैं इंपीचमेंट तो इंपीचमेंट का जब इनके चार्ज चड़ाया जाता है तो यह जो है अपने पोस्ट से इसको रिजाइन करना पड़ता है रिजाइन करना पड़ता है और जैसी इंग्लेंड में पहुषता है उसके बाद इस पे जो है एक जो इंपीचमेंट का जो चार्ज यह पूरी परकरिया चलने लगती है वारे नेस्टिंग पर ठीक है इंपीचमेंट की परकरिया और कुछ टाइम बाद ही जो है जितने भी च कि उसके बाद जैसी इसका यह घटना होती है 1784 में पिट्स इंडिया एक्ट आता है तो उसके तुरन बाद जो है क्या 1785 में 1785 में 1785 में अब भई गवर्नर ठीक है जो अभी तक जो मेन बॉड़ी था यहां का कलकत्ता में जो राज कर रहा था वो जो है वो पोस्ट खाली ह हो जाती है तो भई अब अगला बंदेगों तो पॉइंट करेंगे ना तो अगला बंदा कौन आता है उसका नाम होता है लौट कॉन वेलिस आई होब कि आपने इसका नाम भी सुना होगा मेरे मित्रो लौट कॉन वेलिस तो इसका जो टाइम पिरेड है यह 1785 से लेकर 1793 तक समझ रहे हैं 1793 तक यह बंगाल का गवर्नर जन्रल रहता है अब आपके माइन में यह पॉइंट आ रही होगी कि जैसे 1773 में सड़नी गवर्नर से पोस्ट चेंज हो जाती है गवर्नर जन्रल पे ठीक है गवर्नर जन्रल पे जो कि यह है अभी फिराल 1785 में कॉन लौट कॉन वर्स तो यह जो गवर्नर जन्रल बन जाता है इस टाइंड पे तो आपके माइन में जो कुशन आता है गवर्नर से जो गवर्नर जन्रल बनता है गवर्नर जन्रल पंगाल होता है यह गवर्नर बंगाल का होता है तो यह पोस्ट होती है गवर्नर जन्रल पंगाल तो सड़नल में आपको बता दूँ कि जो चार्टर होता है चार्टर ओफ 18-33 इसके थरू यह वाली एक्टिविटी हो जाती है यह जो बंदा होता है जो परसन होता है गवर्णेट जनर्नल के पोश्ट में जिसको बंगाल का गवर्णेट जनल का पोस्ट दिया जाता है उसको जो है Governor General of India बना दिया जाता है तो यह वाली चीज यहां से होती है तो कोई confusion वाली बात है नहीं तो अभी तक आपने देखा पहला Governor General बंगाल का कौन था? Warren Hirsting और यह Last Governor भी था बंगाल का दूसरा Governor General आपने कौन देखा? देखा बंगाल का अभी तक बंगाल की बात चल रही है तो दूसरा Governor General आपने बंगाल का यहां पर मैं लिख देता हूं बकाईगा Governor General of Bengal आप तो पहला आपने देखा Warren Hirsting दूसरा आपने देखा Lord Cornwells और Robert के लाइफ सो Governor था ना सिर्फ सिर्फ बंगाल का पहला Governor था Robert के लाइफ और जैसे ही Lord Cornwells को Governor General बनाया जाता है बंगाल का 1885 में क्योंकि अब जो है Governor General की जो seat होती है बंगाल की वो खाली हो जाती है इंपीच्मेंट का चार्ट चड़ा दिया जाता है जिसले Lord Cornwells जो अगले Governor General बनते है बंगाल की तो इसका टाइम पिरिएड यह जो है 18 करती है 1785 तो मैंने जो है पिसले कुछ मैंने गलत बता दिया था क्या सब कुछ सही है गाईज बिल्कुल सही का आदमने आठा तो तैट इसका जो चार्टर होता है उसके तहट जो एक Governor General बंगाल होता है ऐसे बना दिया है Governor General of India तो यहां पर थोड़ी गड़ बढ़ोगे 1785 में Lord Cornwell इसको Governor General बना दिया जाता है बंगाल का अब देखे इसके टाइम पर क्या क्या important काम होता है वो चीज़ देख लेंगे तो सबसे पहला जो है और important काम जिस चीज़ के अब तयारी कर रहे है Civil Services Civil Services तो इसी Lord Cornwell को Father बोला जाता है Civil Services का Father of Civil Services important question बन जाता है हर जग आप पुछा जाता है कि Father of Civil Services कौन है किसको माना जाता है तो Father of Civil Services है Lord Cornwell इंडिया में कब आयते 1785 में as a governor general of बंगाल तो इत्ती सारी चीज़ अगर आपको पता है तो आगे चलते है और इन्होंने ही जो है Police Services जो होती है इंडिया में इन्होंने ही स्टार्ट की थी Civil Services, Police Services और अब जैसे मैंने आपको बताया कि इन्होंने Civil Services established की इनके टाइम पर क्या होता था Civil Services के टाइम पर जो है मतलब वो कहते ना उसको की भेदभाव चलता था भेदभाव क्या चलता था कि जित्ते भी जो High Officials होते थे सिर्फ उनी को Recruit किया जाता था ऐसा Civil Servant कोई Competition Exam कुछ है नहीं होता था कुछ भी नहीं होता था जो है मतलब जो High High Post में होंगे वो जो है Civil Services मैं जो है यहाँ पर सीद्वास के Civil Servants बन जाते थे तो भाई इनके टाइम पर तो यह होता था ठीक है पास्लेटी होती थी सो जैसे ही Lord Dalhousie आते हैं यह क्या करते हैं Competitive System Start कर देते हैं competition exams का ठीक है कौन करते हैं Lord Dalhousie तो एक चीज important निकल के आ रही है आपको जो है सब लिखा हुआ सब कुछ मिल रहा है आपको बस इस चीज को याद करनी है और यह काफी काम आने वाली है और गाइस अपने इस चैनल को आप अपने दोस्तों के संग जो है शेर करें ताकि उनसे बोले कि इसे सब्सक्राइब करें और इसको लाइक करें वीडियो को और बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले सो अब जैसे कॉंप्टिटिव सिस्टम का जो है यह लॉट डल हाउजी धांचा तयार करते हैं तो पहले जो हाई ओफिसेज को न्यूक्स किया जाता था ऐसा सिविल सर्वेंट अब इन्हें जो है इक्जाम्स में बैठना पड़ता था ऐसा ही नहीं कि उठके मूँ उठाए और चल दियो और सिविल सर्वेंट बन गए भई आईपेस आईएस बन गए नहीं ऐसा नहीं अब लॉट कॉनवालिस ने पहली चीज़ तो सिविल सर्विसेज की दूसरी पुलिस सर्विसेज का इन्होंने स्टाबलेश्मेंट किया अब इन्होंने जो है हर एक दिस्टिक्ट में इज में इस इस्टिक्टे इस्टिक स्टाबलेश्य पुलिस श्टेशन यह सारी जो चीज है आपको देखनें के लिए मिल रही है पुलिस सटेशन के सुरुवाद यह करते हैं, पर्मानेंट सैटल को इनेक्ट करते हैं, लागू करते हैं, बनाने और लागू करने में बहुत डिफ्रेंस होता है, बनाया किसी और ने था, पर्मानेंट सैटल मेंट का स्थित्व कौन लेके आये थे, आपको वो चीज भी मालू होनी चीए, इन परसन का नाम है Sir John Sore पर्मानेंट सैटल ये लेके आया थे यारि किμηhist के father Sir John Sore को बोलेगे लेकिन इसको in-act किस ने करवाया था इसको in-act Sir ये क्या हो गया थे Lord Convalis ने करवाया था सहवह है अब देखें पर्मानेंट सैटल में—773 में— ठीक है यानि कि अपने service case ठीक जो है आठ साल में ये पर्मानेन सेटल को इनेक्ट कर देते हैं अब इस settlement में होता क्या है कि जो बंगाल, बिहार और उडिसा ये चीज इंपोर्टेंट है बंगाल, बिहार, उडिसा बंगाल, बिहार और जो उडिसा है यहाँ पे land revenue policy इनेक्ट करवाते है land revenue policy, land revenue policy जैसे कि आम नाम से ही समझ रहे है land और revenue यानि कि जो जमीन से कर लेने का जो इस system होता है उसको बोलते है land revenue policy इस policy के तहत होता क्या था जैसे ये पूरी एक बड़ी सी land है ये जैसे ये पूरी एक बड़ी सी land है और इस land को छोटे छोटे portion में कुछ लोगों को दे दिया जाता है इसमें ये बोला जाता है अब ये लिखने में बहुत छोटी है ये जो है एक सो बीस एकर, एक सो तीस एकर बड़ा सा मान लो कि एक पूरा पूरा district दे दिया जो है डिस्टिक का डिस्टिब्यूट कर दिया उस district में जो है बंदे रख दिया उस बंदे को बोला जमीदार, जमीदार को बोला भाई ये खेत हमको तुमको देते हैं और इस खेत में तुम खेती करो चाहे इसको तुम रेंट में दे दो लेकिन हमें उससे कुछ ही नहीं करना हमें क्या करना है कि जितना भी रेंट्यू आयेगा तुमारे लेंड से जैसे रिवेंडय रेंट्यू रेंड़ रेंड्यू आता है तो 90 रुपे तो भाई कमपनी ले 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 यानि कि 90 परसंट जो है कमपनी ले लेगी यानि कि टोटल रेंडय रेंड Millennmans उस जमीन से जित्ता भी revenue आएगा उसका 90% revenue company लेगी और जो बागी का बचा जो 10% revenue होगा 10% जो revenue होगा वो सिर्फ जो जमीदार रखे हैं छोटे-छोटे इनको रखने का हक मिल जाएगा यानि कि तुम पूरी मेनत तुम करो और क्या कहते हैं सारे रुपे हम ले लेंगे तुमें सब 10 रुपे दे देंगे बीक में तो यह चीज जो है काफी गलत हो रही थी जमीदारों के साथ आप खुद अपने आपको रखके देख लीजे कि आपको जमीदार अपॉइंट कर दिया गईगा और आपसे बोला जा रहा है इस खेत को जो तो इसमें पूरा काम करो और काम करने के बाद जो भी फसल उखती है उसमें से जो मुनाफ़ा होता है उसका 90% तुम हमें दे दो तो आई होब कि आपको ये जो है लेंड रिवानी पॉलिसी या पर्मानेंट सैटलमेंट जो है आपको समझ में बहुत अच्छे से आ गया होगा जो तो अब जो है सिविल सर्विस के बाद पुलिस सर्विस के बा पेपरों की कभी बरबादी नहीं करने चाहिए ये टीपू सुल्तान टीपू सुल्तान के साथ ये एक अलाइंस करते हैं समझोधा करते हैं अब ये संजधा या अलाइंस का बहुत है जब कभी युद्ध की स्तिति होती ना उस युद्ध को रोकने के लिए या ऐसा युद इस जो है यह टीपू सुल्तान के साथ एक संधी करते हैं और इस संधी का नाम है स्री रंग पटनम स्री रंग पटनम अलाइंस ठीक है स्री रंग पटनम अलाइंस अब भाई यह ऐसा क्यों करते हैं क्योंकि जब यह टीपू सुल्तान बच्चे होते हैं जो इनकी बिताजी हो और यहां पर रह रह स्री रंग पट्णम फोर्ट में मैसूर में कावेरी नदी माइसूर मैसूर यहांसे 9 किलोमीटर 9 किलोमेटर के डाइरे में इस फोटिसम पट पाणते हैं तो अ Appe ACL फोट और उस फोट में जो है है एदर अली अपने बेटे के साथ रहा करता था एदर अली वितिस्सन टीपू सुल्टान तीपू सुल्टान उससे में बच्चा था तो यह जो है सर जी लौट कॉन वालिस लौट कॉन वालिस ने इस स्रीरंगपट्टनम देख रहा है स्री रंगपट्टनम फोट को यह कौन वालिस भईया सीज कर लेते हैं अब यह सीच कर लेते हैं तो जब टीपू सुल्तान बढ़ा हो जाता है तो इसका खुन खौल उड़ता है तो यह काफी जो है इसके लिए बिवाल्ट करता है लाइन्स करता है लास में डर जाता है कौन वालिस टीपू सुल्तान से उसका रुद्र रूप देखकर आपने काफिया काफी कहानिया सुनी होंगी टीपू सुल्तान के बारे में तो जित्ता कहींगे उत्ता कम है सेर था हैदराबाद का आज जो आप हैदराबाद आंत्रपर् लातीप